गीता मैराथन। इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से। 27 दिसंबर तक।
जय राधा माधव कुंज बिहारी।
जय राधा माधव कुंज बिहारी।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यमुना तीरा बनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
यमुना तीरा बनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
ॐ अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामीति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोऽस्तु ते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतुषे नमः। वाञ्छाकल्पतरुभयश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो आपका स्वागत है। आज हम भगवत गीता के अध्याय सत्रह के ऊपर चर्चा करने का प्रयास करेंगे। इस अध्याय का नाम है श्रद्धा के विभाग और श्लोक संख्या है अट्ठाईस। इस अध्याय में भगवान ने कई तरह के हमें शिक्षाएं प्रदान की हैं और मुख्य रूप से भगवान ने ये बताया कि आध्यात्मिकता की जो शुरुआत है वो श्रद्धा से होती है। हमारे हृदय के अंदर श्रद्धा होती है, श्रद्धा जागृत होती है, तब हम किसी संत का संग करते हैं, किसी साधु की संगत में आते हैं और उसके बाद साधु की संगत में आने के बाद हम भजन आदि क्रियाओं में सम्मिलित हो जाते हैं। तो श्रद्धा हमारे हृदय के अंदर होनी चाहिए। श्रद्धा से ही आध्यात्मिकता की शुरुआत होती है। तो <clears throat> भगवान आज के अध्याय में हमें ये शिक्षा प्रदान कर रहे हैं। तो सबसे पहले वो आरंभ करते हैं, आयु सत्वबलारोग्य सुख प्रीति विवर्धना रस्याः स्निग्धा स्थिरा हयद्य आहार सात्विक प्रियः।
जो भोजन सात्विक व्यक्तियों को प्रिय होता है वह आयु बढ़ाने वाला, जीवन को शुद्ध करने वाला तथा बल, स्वास्थ्य, सुख तथा तृप्ति प्रदान करने वाला होता है। पहले भी हमने चर्चा किया था कि हमें सात्विक रहने के लिए, अपने आप को शुद्ध बनाने के लिए हमें अपना जो आहार है उसको सुधार करना होगा। जब तक हम शुद्ध और सात्विक आहार ग्रहण नहीं करेंगे तब तक हम सात्विक विचार धारण नहीं कर सकते हैं। हमारा आहार शुद्ध होगा तो हमारा विचार शुद्ध होगा, और हमारा विचार शुद्ध होगा हमारा व्यवहार शुद्ध होगा, तो हम इस संघर्षमय जीवन में शांति से आध्यात्मिकता की ओर आगे बढ़ सकते हैं। तो निर्भर करता है हमारे आहार के ऊपर कि हम किस तरह का आहार लेते हैं। दुख की बात है कि आज के समय में हमारा आहार शुद्ध नहीं रहा, इसलिए आहार के शुद्ध ना रहने से हमारा व्यवहार शुद्ध नहीं रहा। इसलिए हमें आज समाज में देखने को मिलता है कि सहनशीलता पूर्ण रूप से ख़त्म हो चुकी है। छोटी-छोटी चीज़ों के लिए, छोटी-छोटी बातों के लिए आपस में बहुत बड़े-बड़े झगड़े हो जाते हैं, लड़ाइयाँ हो जाती हैं, एक दूसरे की मृत्यु कर दी जाती है। इससे पता चलता है सहनशीलता हमारे अंदर बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, जो निर्भर करती है हमारे आहार के ऊपर। आहार हमारा शुद्ध होना चाहिए। अगले श्लोक में बताया है, कटम्बलं लवणात्युष्ण तीक्ष्ण रुक्ष विदाहिनः आहार राजश्रेष्ठ दुख शोकमय प्रदा। अत्यधिक तीखे, खट्टे, नमकीन, गरम, चटपटे, शुष्क तथा जलन उत्पन्न करने वाले भोजन रजोगुणी व्यक्तियों को प्रिय होते हैं। ऐसे भोजन दुख, शोक तथा रोग उत्पन्न करने वाले हैं। तो इसमें आहार तीन तरह का बताया है कि एक तो आहार होता है सात्विक सतोगुणी, एक आहार होता है रजोगुणी, एक आहार होता है तमोगुणी। तीनों के अलग-अलग इसमें नुकसान बताए हैं। ज़्यादा समय नहीं हमारे पास इस पे ऊपर हम बहुत विस्तृत चर्चा कर सकें। तो आगे लिखते हैं, यातयामं गतरसं पूति पर्युषितं च यत् उच्छिष्टमपि चामेध्यं भोजनं तामस प्रियम। खाने से तीन घंटे पूर्व पकाया गया स्वादहीन, वियोजित एवं सड़ा, जूठा तथा अस्पृश्य वस्तुओं से युक्त भोजन उन लोगों को प्रिय होता है जो तामसी होते हैं। सात्विक भोजन के क्या फायदे हैं?
रजोगुणी भोजन का क्या नुकसान है, तमोगुणी भोजन का क्या नुकसान है, इसमें बहुत विस्तृत वर्णन से चर्चा किया जा सकती है। समय के अभाव की वजह से हम इस पर चर्चा नहीं कर सकते, लेकिन हमें मुख्य रूप से इस बात को समझना होगा कि भगवान हमें ये शिक्षा प्रदान कर रहे हैं कि अगर हम सात्विक जीवन जीना चाहते हैं और इस कलह के युग से अगर हम मुक्त होना चाहते हैं तो हमें अपने आहार को सुधारना होगा। जब तक, और ये आहार कैसे सुधरेगा, हमारे जब तक संस्कार अच्छे नहीं होंगे, संस्कारों के बिना हम अपने आप में आध्यात्मिक तरक्की नहीं कर सकते। संस्कार होना अति आवश्यक है। संस्कार जो हैं मनुष्य के जीवन को नियंत्रित करते हैं, हमें नियंत्रण प्रदान करते हैं। जिस तरह से कोई कंपनी अगर आपको बहुत सुंदर गाड़ी प्रदान करती है, बहुत सुंदर गाड़ी बेचती है, बहुत कीमती गाड़ी बेचती है, उसमें हर तरह की सुविधा हो, हर प्रकार की सुविधा उस गाड़ी में हो, बहुत कीमती गाड़ी हो, लेकिन उसमें ब्रेक ना हो, तो कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति ऐसी गाड़ी को खरीदना नहीं चाहेगा और ना ही उस गाड़ी में सफ़र करना चाहेगा। उसी प्रकार से संस्कार जो हैं हमारे जीवन को नियंत्रित करते हैं। बिना संस्कारों के, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है कि बिना संस्कारों के हमारा जीवन जो है पशु के जैसा है। संस्कार हमारी अनकंट्रोल स्पीड को ब्रेक का काम करते हैं और अनियंत्रित जीवन शैली को रोकते हैं। इसलिए कई तरह के संस्कार होते हैं, इस पर भी हम विस्तृत वर्णन चर्चा अभी नहीं कर पाएंगे, लेकिन हमें समझना होगा कि हमारे जीवन में संस्कार अति आवश्यक हैं। पहले माता-पिता बच्चों को संस्कार दिया करते थे और संस्कारी संतानें जब परिवार में उत्पन्न होती थी, संस्कार का पालन करते हुए, संस्कार ग्रहण करते हुए वो उस परिवार में सुख, समृद्धि, शांति सब पर्याप्त मात्रा में हुआ करता था। संस्कारों के अभाव की वजह से आज हम रजोगुणी और तमोगुणी बनते जा रहे हैं। प्रभुपाद जी एक श्लोक के तात्पर्य में बहुत सुंदर लिखते हैं कि भोजन का उद्देश्य आयु को बढ़ाना, मस्तिष्क को शुद्ध करना तथा शरीर को शक्ति पहुंचाना है। इसका यही एकमात्र उद्देश्य है। पहले प्राचीन काल में विद्वान पुरुष ऐसा भोजन चुनते थे जो स्वास्थ्य तथा आयु को बढ़ाने वाला होता था, या दूध के व्यंजन, चीनी, चावल, गेहूं, फल, तरकारियां, ये भोजन सतोगुणी व्यक्तियों को अत्यंत प्रिय होते हैं।
अन्य कुछ पदार्थ जैसे भुना मक्का या गुड़ स्वयं रुचिकर ना होते हुए भी दूध या अन्य पदार्थों के साथ मिलने पर स्वादिष्ट हो जाते हैं, तब वे सात्विक हो जाते हैं। ये सारे भोजन स्वभाव से ही शुद्ध हैं। ये मांस तथा मदिरा जैसे अस्पृश्य पदार्थों से सर्वथा भिन्न हैं। आठवें श्लोक में जिन चिकने पदार्थों का उल्लेख है, उनका पशुवध से प्राप्त चर्बी से कोई नाता नहीं होता। ये पशु चर्बी दुग्ध के रूप में उपलब्ध है, जो समस्त भोजनों में परम चमत्कारी है। दुग्ध, दूध, मक्खन, पनीर तथा अन्य पदार्थों से जो पशु चर्बी मिलती है, उससे निर्दोष पशुओं के मारे जाने का प्रश्न नहीं उठता। यह केवल पाश्विक मनोवृत्ति है, जिसके कारण पशुवध चल रहा है। आवश्यक चर्बी प्राप्त करने की सुसंस्कृत विधि दूध से है। पशुवध तो अमानवीय है। मटर, दाल, दलिया आदि से प्रचुर मात्रा में प्रोटीन उपलब्ध होता है। इस्कॉन के फाउंडर आचार्य एसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी जब विदेशों में गए और विदेशों में जाकर के उन्होंने देखा कि यहाँ की जो सभ्यता है पूर्ण रूप से मांस, मदिरा इन चीज़ों पर निर्भर है। मांस का सेवन करती है, मदिरा का सेवन करती है। प्रभुपाद जी को ये देख करके बहुत दुख हुआ, लेकिन भगवान की कृपा से, उनके गुरुदेव की कृपा से प्रभुपाद जी को सफलता प्राप्त हुई और उन्होंने आज के समय में लाखों विदेशियों को, पाश्चात्य देशियों के लोगों को आज शुद्ध वैष्णव बना दिया। ऐसा वैष्णव बनाया कि मांस मदिरा की बात तो छोड़िए, आज वो चाय तक का सेवन भी नहीं करते। ये केवल प्रभुपाद जी की कृपा है। सत्तर वर्ष की आयु में वो अमेरिका गए और ऐसे देश में जाकर के आध्यात्मिकता की शुरुआत की जहां लोग आध्यात्मिकता को बिल्कुल भी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन प्रभुपाद जी ने शास्त्रों के माध्यम से, ऊंचे शिक्षा के माध्यम से उन सब लोगों को जीवन के सत्य के विषय में बताया और हमारा मनुष्य जन्म का लक्ष्य क्या है, किस लिए हम इस मनुष्य शरीर में आए, क्या उद्देश्य है, ये समझाया।
और आज इस्कॉन संस्था के पूरे विश्व में सैकड़ों मंदिर हैं और उन मंदिरों में पाश्चात्य लोग नित्य प्रतिदिन हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे महामंत्र का जप करते हैं। हम कई दिनों से भगवत गीता पर चर्चा कर रहे हैं। प्रत्येक अध्याय पर हमने संक्षेप में चर्चा करने का प्रयास किया। आज हम सत्रहवें अध्याय के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। एक अध्याय गीता का और बचा है, पर वास्तविकता में गीता की शिक्षा है क्या? गीता की शिक्षा है अपने आप को भगवान के साथ जोड़ना। अगर हम सही रूप से गीता की शिक्षा को मानना मान, माने और ये विचार करें कि वास्तविक शिक्षा भगवत गीता की क्या है, वास्तविक शिक्षा भगवत गीता की है अपने आप को जो भगवान से जिस संबंध को हम भूल चुके हैं और जिस संबंध को भूलने के कारण आज हम इस कष्टदायक और दुखदायक संसार में आकर के फंस चुके हैं, भगवान के साथ अपने संबंध को पुनः स्थापित करना, यही भगवत गीता का संदेश है। और कलयुग में उस संबंध को हम कैसे स्थापित कर सकते हैं, कैसे हम भगवान के साथ अपने उस संबंध को दोबारा मजबूत बना सकते हैं, ये कलयुग में सरल और आसान साधन चैतन्य महाप्रभु ने हमें प्रदान किया। हमें अपने जीवन में चार नियमों का पालन करना चाहिए और नित्य प्रतिदिन महामंत्र का जाप करना चाहिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस जप के माध्यम से हम अपनी चेतना को विकास कर सकते हैं और चेतना का विकास करके हम भगवान से भूले हुए अपने संबंध को पुनः स्थापित कर सकते हैं। यही भगवत गीता का सरल और आसान शिक्षा है जो हमें प्रदान भगवान ने प्रदान की है। ये मुख्य उद्देश्य है भगवत गीता के संदेश का कि हम भूल चुके हैं इस बात को, ये जो मनुष्य शरीर है ये इतनी आसानी से नहीं मिला और जिसको मिला है वो बहुत भाग्यशाली है। हमें बहुत कष्ट सहन करने के बाद, कई योनियों में जन्म लेने के बाद, अगले अध्याय में अठारहवें अध्याय में हम चर्चा करेंगे इस बात की, कई योनियों में जन्म लेने के बाद हमें ये मनुष्य शरीर प्राप्त हुआ है।
इसलिए इस मनुष्य शरीर को हम व्यर्थ ना गंवाएं, इसका सदुपयोग करें। ये एक नाव है, ये शरीर के रूप में हमें ऐसे एक नाव प्रदान की गई है जैसे हम नाव में बैठ करके एक बहुत बड़ी नदी को पार कर सकते हैं। सरलता से नाव हमें नदी पार करवा देती है। उसी प्रकार के ये जो शरीर है ये एक नाव है। इस शरीर के माध्यम से हम इस कलयुग के अथाह सागर को, इस भव सागर को बड़ी आसानी से पार कर सकते हैं। इसलिए भगवत गीता हमें शिक्षा देती है, ये जो ये जो मनुष्य शरीर है इसका हमें सदुपयोग करना चाहिए, इसका हमें दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। इस समाज में रहते हुए और अपने समाज के कर्तव्यों का पालन करते हुए, यही तो भगवान ने अर्जुन को बताया, अर्जुन कर्तव्य पालन से विमुख मत हो, अपने कर्तव्य का पालन करो। यही शिक्षा भगवान ने प्रदान की है। हमें समाज में रहते हुए अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए और शास्त्रों के अनुसार अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए, सात्विक जीवन व्यतीत करना चाहिए, जिसके माध्यम से हम इस कलयुग के भवसागर को बड़ी आसानी से पार कर सकते हैं। सरल आसान साधन क्या है? इस अध्याय की का जो नाम है श्रद्धा के विभाग। हमने आरंभ में चर्चा किया था कि जो श्रद्धा जो है, श्रद्धा से ही हम किसी साधु की संगत में जाते हैं और किसी भक्त की और साधु की संगत हमें मिल जाए और हम श्रद्धा से किसी संत की संगत में आ जाएं, साधु की संगत में आ जाएं, किसी भक्त की संगत में आ जाएं, तो हमारा जीवन सफल हो जाता है। हमें हमें प्रयास करना चाहिए भक्तों की संगत में जीवन व्यतीत करने का। पहले भी हमने चर्चा किया था, संग जो है हमारा जीवन बर्बाद कर देता है। अगर हमारा संग अच्छा है, हमारी एसोसिएशन अच्छी है, जो अच्छा संग हमें जीवन में प्रगति प्रदान करता है। लेकिन अगर संग हमारा ठीक नहीं है, वो हमारे जीवन को बर्बाद कर देता है। तो श्रद्धा से हमें साधुओं की संगत में रहना चाहिए, भक्तों की संगत में रहना चाहिए, और अगर साधु सज्जनों की संगत में रहेंगे तो हमारा कल्याण हो जाएगा। एक छोटी सी कथा सुनाता हूँ। एक शिकारी था किरात, वो जंगल में शिकार करने जाता था, रोज शिकार करता था, लेकिन जिस रास्ते से वो शिकार करने जाया करता था उस रास्ते में एक साधु की कुटिया पड़ती थी। वो शिकार करने जाते हुए नित्य प्रतिदिन उस संत के पास जाता था, उस संत के चरणों में प्रणाम करता था, थोड़ी बहुत उनकी सेवा करता था और फिर अपने रास्ते में आगे चला जाता था।
एक दिन उसने संत को पूछा कि हे महात्मा, मैं तो इस जंगल में आता हूं शिकार करने के लिए, मैं शिकारी हूं, लेकिन आप क्यों इस जंगल में बैठे हुए हैं? आप भी शिकार कर रहे हैं, आपका जंगल में क्या कार्य? संत ने जवाब दिया, हाँ, मैं भी यहाँ बैठा हूँ, मैं भी किसी को किसी का शिकार करना चाहता हूँ, मैं भी किसी को ढूंढ रहा हूँ जंगल में बैठ करके। शिकारी ने कहा, आप मुझे बताओ जिसको आप ढूंढ रहे हो, मैं अभी तुरंत पकड़ के उसको आपके पास ला दूंगा। संत मंद मंद मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि मैं जिनको ढूंढ रहा हूं, जिनका शिकार करना चाहता हूं, उनको तू नहीं पकड़ सकता। उसने जिद किया, नहीं मुझे आप बताओ वो कहाँ मिलेगा, क्या नाम पता है, मैं पकड़ के आपके पास ला दूंगा। संत ने मजाक में कह दिया कि नाम उनका कृष्ण है, मोर पंख धारण करते हैं, बांसुरी बजाते हैं, मुझे उनको पकड़ना है। शिकारी ने कहा कि ठीक है, मैं जब तक आपके शिकार को पकड़ करके आपके सामने नहीं लाऊंगा तब तक मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा, मैं ये प्रतिज्ञा लेता हूं। और ऐसी प्रतिज्ञा लेकर के शिकारी निकल पड़ा जंगल की ओर और भूखा प्यासा भटकने लगा, इधर उधर ढूंढने लगा कि जो एक साधु ने मुझे पहचान बताई है भगवान की, मोर पंख धारण करते हैं, मुरली हाथ में होती है, बहुत सुंदर उनका चेहरा है, ढूंढने लगा। और एक जगह उसने अपना जाल बिछा दिया जिसमें पशु पक्षियों को पकड़ता था, और जाल बिछा करके एक पेड़ के नीचे बैठ गया, भूखा प्यासा इंतजार करने लगा अपने शिकार का। एक दिन निकले, दो दिन निकला, तीन दिन निकला। भगवान ने सोचा, अरे ये शिकारी इतने दिन से भूखा प्यासा बैठ करके मेरा इंतजार कर रहा है। भगवान बाल रूप में आए और आकर के उसके जाल में फंस गए। जब उसके जाल में फंस गए बहुत खुश हुआ। खुश होकर के उसने अपने जाल को लपेटा, अपने कंधे में रखा और बड़ी खुशी खुशी साधु के पास चला आया। भगवान मुस्कुरा रहे थे, जाल में फंसे हुए जाल के अंदर से मुस्कुरा रहे थे। और वो शिकारी उस जाल को ला करके साधु की कुटिया में आया और ला करके सामने उस जाल को रख दिया। बोला, बाबा जी ये देखिए आपका शिकार।
साधु आश्चर्यचकित हो गए, उनको बहुत हैरानी हुई। अरे मैं इतने सालों से यहाँ बैठा हूँ, तपस्या कर रहा हूँ और मैं आपको नहीं पकड़ सका, इस शिकारी ने आपको कैसे पकड़ लिया? भगवान मुस्कुराए। भगवान ने जवाब दिया कि हे मेरे प्रिय भक्त, मैंने अपने आप को इस शिकारी के हवाले इसलिए कर दिया कि ये तुम्हारी शरण में था, ये नित्य प्रतिदिन तुम्हारे पास आता था, तुम्हें प्रणाम करता था, तुम्हारी सेवा करता था, इसलिए जो मेरे भक्तों के समर्पित हो जाता है, समर्पण कर देता है, जो मेरे भक्तों का भक्त है, मैं अपने आप को उसको समर्पित कर देता हूँ। हमें श्रीमद् भागवतम में बहुत सुंदर कथा प्राप्त होती है गज और ग्राह की। ग्राह ने क्या किया? ग्राह का उद्धार कैसे हुआ? उसने गजराज का पैर पकड़ लिया। ऐसा माना जाता है कि गजराज का पैर पकड़ने के बाद ग्राह ने गजराज के पैर को छोड़ा नहीं, अपने दांतों में दबा के रखा और केवल मात्र गजराज के, क्योंकि पुराना जो इतिहास है वो ये है कि जो गजराज थे वो एक भक्त थे, इसलिए गजराज ने प्रयास किया अपने आप को छुड़ाने का, लेकिन ग्राह ने नहीं छोड़ा। लेकिन ऐसा कहा जाता है, साधु संत लोग ऐसा मानते हैं कि गजराज के पैर पकड़ने के कारण ही भगवान ने आकर के ग्राह का, मगरमच्छ का उद्धार कर दिया। तो भगवान इस कथा में हमें ये सिखाना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि जो मेरे भक्तों का भक्त है, जो मेरे भक्तों के आकर के समर्पित होता है, उनकी एसोसिएशन में रहता है, उनकी संगत में रहता है, उसे मैं बहुत जल्दी उपलब्ध हो जाता हूँ। तो ये भगवत गीता का संदेश है कि हमें अपने जीवन में, अपने जीवन को आनंदमय बनाने के लिए, इस भौतिक सागर से अपने आप को बचाने के लिए, जन्म मृत्यु जरा व्याधि आदि कष्टों से अपने आप को बचाने के लिए हमें भगवान की शरण में जाना होगा, भगवान के दिव्य नामों का जाप करना होगा और शास्त्रों के आदेशों का पालन करना होगा। ये सरल और आसान साधन है जिसके माध्यम से हम इस कलयुग के अथाह सागर को बड़ी आसानी से, सरलता से पार कर जाएंगे और इस मनुष्य जन्म का जो उद्देश्य है उसको हम पूर्ण रूप से प्राप्त कर लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्ण।
गीता मैराथन इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से। 27 दिसंबर तक।